श्मीर के पुंच में भूसकलन ने बढ़ाई मुसीबत भूसकलन की वज़ा से राश्ट्री राजमार्ग को भी बंद किया गया के माचल के खुलू में ब्यास नदी में गिरा ट्रक ट्रक ड्राइवर लापता ट्रक चालक की तलाश जारी टेस बारिश की वज़ा से दिली एरपोर्ट की टर्मिनल वन पर छद ढहने से हाथसा हाथसे में पाच लोगों की मौट एक खाय दिली एरपोर्ट पर हुए हाथसे में रैस्क्यू जारी मलबे में कुछ गाड़िया जटी ग्रस एक शक्स के अभी भी फसे होने की आशंका दिली में भारी बारिश से कई अलाकों में जल भराफ की स्तती भीका जूई से तस्वीरे सामने आई हैं सडकों पर सन्ना टपस्त्रा दिली में भारी बारिश से सडकों पर भरा पानी कनौट प्लेस पर बारिश की वज़ा से गाड़ियों के रफ्तार धीमी हुई और दिल्ली के मोटी बाग में भी बारिश से आफ़त की तस्वीरे सामने आ रही है सड़कों पर लोगों का निकलना मुश्किल हो गया है कई लाकों में अभी भी बारिश हो रही है नौईडा में भारी बारिश की वज़ा से कई लाकों में पानी भर गया है नौईडा के सक्टा 95 की तस्वीरे साथ याई अमरनाथ यात्रा के लिए जमू पहुचे हजारों तीर्थी यात्री यात्रा के पहले जथे को जमू कश्मीर के ऐलजी मनुत सिना ने हरी जहनी दिखा कर रवाना किया अमरनाथ यात्रा को लेकर श्रधालू का जोश हाई दिखा पहले जथे के तीर थी यात्रियों ने लगे अब बंबं भोले के नारे बावन दिनों तक चलेगी अमरनाथ यात्रा और बंगलूरू पूने राजमार्क पर अफ़तार का कहर टेंपो ट्रावलर को ट्रक ने पीछे से टकर मार दी हाद से मेबारा से ज़्यादा लोगों की मौत